नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है विश्व के प्रथम ग्रंथ वेदों का हिंदी में प्रचार और आर्यसमाज। आज के इस वैदिक लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी दबाना ना भूलें। धन्यवाद। आइए विषय की ओर चलते हैं। धार्मिक एवं सामाजिक संस्था आर्यसमाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने 10 अप्रैल सन 1875 को मुंबई नगरी में की थी। स्वामी जी की मातृभाषा गुजराती थी। आर्यसमाज एक धार्मिक एवं सामाजिक संगठन व आंदोलन है, जिसका उद्देश्य धर्म, समाज व राजनीति के क्षेत्र से असत्य को दूर करना, उसके स्थान पर सत्य को स्थापित करना है। क्या धर्म, समाज व राजनीति आदि में असत्य का व्यवहार होता है? इसका उत्तर हाँ में है। यदि धर्म के क्षेत्र में असत्य की बात करें तो हमें सृष्टि के आरंभ में ईश्वर प्रदत्त वेद ज्ञान की चर्चा करनी अवश्य प्रतीत होती है। सृष्टि की उत्पत्ति के पश्चात जब प्रथम बार मनुष्यों के रूप में युवा स्त्री और पुरुषों की अमैथुनी उत्पत्ति ईश्वर ने की, तो उन्हें अपने दैनंदिन व्यवहारों और बोलचाल के लिए एक भाषा सहित कर्तव्य अकर्तव्य के ज्ञान की आवश्यकता थी। वह ज्ञान वेद के रूप में ईश्वर ने मनुष्यों की प्रथम पीढ़ी को दिया, जिससे वह अपना समस्त कर्तव्य व्यवहार आदि जान सकें। आदि सृष्टि के मनुष्य ही संसार के सभी मनुष्यों के पूर्वज सिद्ध होते हैं। वह सब वेदों एवं वेद धर्म के अनुयायी थे। सृष्टि के आरंभ में मनुष्योत्पत्ति के साथ ही वैदिक धर्म की स्थापना स्वयं परमात्मा ने चार ऋषि अग्नि, वायु, आदित्य और अंगिरा को वेद ज्ञान देकर की थी। यह भी निर्विवाद है कि सृष्टि के आरंभ से महाभारत काल तक के लगभग एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख वर्षों तक पूरे भूमंडल पर वेद और वैदिक धर्म ही प्रचलित रहे, जो ज्ञान और विज्ञान की कसौटी पर पूर्ण सत्य और तर्कसंगत थे। महाभारत युद्ध में हुई जान और माल की भारी क्षति के कारण देश में अध्ययन अध्यापन का पूरा ढांचा ध्वस्त हो गया। यद्यपि धर्म तो वैदिक धर्म ही रहा, परंतु वेद और वैदिक साहित्य के अध्ययन व अध्यापन की समुचित व्यवस्था न होने के कारण उसमें अज्ञान, अंधविश्वास, कुरीतियां, सामाजिक असमानताएं, विषमताएं, अनेक पाखंडों सहित संस्कृति और सभ्यता में भी विकार उत्पन्न होने लगे। अज्ञान के कारण स्वार्थ से भी सिर उठाया स्वार्थ ने भी, और गुण कर्म स्वभाव पर आधारित वैदिक वर्ण व्यवस्था का स्थान जन्मना जाति व्यवस्था ने ले लिया। वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मण शिखर और शूद्र निम्न स्थान पर आ गया। वहां तक कहा गया कि ब्राह्मण द्वारा कही गई प्रत्येक बात वर्ण को माननी होगी, हर वर्ण को। इसका अर्थ तो यह था कि जानी अजानी ब्राह्मण कोई अनुचित बात भी कह दे तो उसे इतर सभी मनुष्यों को बिना सोचे विचारे स्वीकार करना होगा। यह ऐसा ही था जैसा कि कुछ मतों और संप्रदायों में वर्तमान व्यवस्था है, जिसके अनुसार धर्म में अकल का दखल नहीं होता। इन्हीं कारणों से वैदिक धर्म अनेक अंधविश्वासों से ग्रस्त हो गया।
संसार में वैदिक धर्म के बाद भारत से बाहर दूसरा मत जो अस्तित्व में आया, उसे पारसी मत के नाम से जाना जाता है। इसके बाद भारत में बौद्ध मत और जैन मत का आविर्भाव हुआ। कालांतर में भारत में सुदूर देशों में भारत से ईसाई और इस्लाम का प्रादुर्भाव भी हुआ। इन सभी मतों की भाषा संस्कृत से भिन्न पारसी, पाली, हिब्रू, अरबी आदि थी। इसके बाद भारत में सिख मत की स्थापना भी हुई, जिसका धर्म ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब गुरुमुखी भाषा में है। इस प्रकार से सन 1875 तक अस्तित्व में आए किसी भी मत और संप्रदाय के धर्म ग्रंथ की भाषा हिंदी नहीं थी। महर्षि दयानंद विश्व इतिहास में पहले व्यक्ति थे जिन्होंने वैदिक धर्म के विकारों व अंधविश्वासों में सुधार के लिए युक्तियों और तर्क से वैदिक धर्म के यथार्थ स्वरूप को अपने ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में प्रस्तुत किया। यह सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ आर्य समाज के अनुयायियों के धर्म ग्रंथ के वेद की व्याख्या के कारण ग्रंथ के समान रूप से सभी मान्यताओं और प्रावधानों के कारण एक धर्म व्याख्या ग्रंथ और धर्म ग्रंथ के समान ही सत्य है। सत्यार्थ प्रकाश विश्व का प्रथम धर्म ग्रंथ है जो हिंदी में है और जिसे महर्षि दयानंद ने आर्य भाषा अर्थात हिंदी आर्यों की भाषा नाम दिया। सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ की प्रथम रचना सन अठारह के उत्तरार्ध में काशी में महर्षि दयानंद ने की थी। इसका सन अठारह में नया संस्करण संशोधन के साथ तैयार हुआ, जिसका प्रकाशन सन अठारह में हुआ, नया संशोधित संस्करण। यही संस्करण वेदों के स्वतः प्रमाण धर्म ग्रंथ के बाद वर्तमान में आर्यों के धर्म ग्रंथ के रूप में पूरे विश्व में प्रचलित और प्रसिद्ध है। यह ऐतिहासिक ग्रंथ है। इसका प्रभाव यह हुआ कि बड़ी संख्या में पौराणिक मान्यता के प्रधान सनातन वर्ग के बंधुओं ने इसे पढ़कर इससे सहमत होकर इसे स्वीकार किया। वे न केवल पौराणिक बंधुओं ने इसे स्वीकार किया, अपितु प्रायः सभी मतों के बंधुओं ने समय समय पर वैदिक धर्म को स्वीकार किया है। इसका मुख्य कारण वैदिक धर्म की अन्य मतों से भिन्न, श्रेष्ठ, युक्तिसंगत, हितकारी मान्यताएँ हैं। सत्यार्थ प्रकाश के हिंदी में होने के कारण महर्षि दयानंद और आर्य समाज के देश विदेश के सभी अनुयायियों ने हिंदी सीखी। अन्य मतों के लोगों ने भी सत्यार्थ प्रकाश में वर्णित वेद मत और इतर मतों के गुण दोषों को जानने की दृष्टि से हिंदी सीखी, जिससे एक लाभ यह भी हुआ कि हिंदी का प्रचार प्रसार हुआ। हिंदी के प्रचार और प्रसार की दृष्टि में रखकर ही महर्षि दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश के अंग्रेजी और उर्दू संस्करण के भाषाओं में अनुवाद की अनुमति नहीं दी थी। इस कारण भी देश विदेश में लोगों ने हिंदी सीखी और हिंदी का देश देशांतर में प्रचार हुआ। महर्षि दयानंद के जीवन काल में जब ब्रिटिश सरकार ने भारत के राजकार्यों में भाषा के प्रयोग की संतुष्टि के लिए हंटर कमीशन बनाया तो महर्षि दयानंद ने हिंदी को राजकार्यों में प्रथम भाषा के रूप में मान्यता दिलाने के लिए एक आंदोलन किया।
इस आंदोलन के परिणाम स्वरूप देश भर में आर्य समाज के अधिकारियों व अनुयायियों ने बड़ी संख्या में देशवासियों के हस्ताक्षरों से युक्त ज्ञापन आर्य भाषा हिंदी को देश की राजकार्य की प्रथम भाषा बनाने हेतु हंटर कमीशन को भेजे थे। महर्षि दयानंद की प्रेरणा से आर्य समाज में आर्य दर्पण, भारत सुदशा प्रवर्तक आदि अनेक हिंदी पत्रों का प्रकाशन प्रारंभ किया गया था, जिससे हिंदी का प्रचार प्रसार देश भर में हुआ। यह भी जानने योग्य है कि महर्षि दयानंद से प्रभावित उदयपुर, शाहपुर, जोधपुर आदि रियासतों के राजाओं ने अपने यहाँ हिंदी को राजकार्यों की भाषा के रूप में मान्यता दी थी। महर्षि दयानंद ने अपना समस्त पत्र व्यवहार हिंदी में ही किया। हिंदी के सर्वाधिक प्रतिष्ठित पुरुष भारतेंदु हरिश्चंद्र स्वामी दयानंद जी के काशी के सत्संगों में सम्मिलित हुए थे। उन्होंने स्वामी जी की प्रशंसा की। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अंधेरी नगरी नामक नाटक सन अठारह सौ इक्यासी में लिखा। यह नाटक सत्यार्थ प्रकाश की प्रेरणा से लिखा गया प्रतीत होता है। मनुष्य जो पढ़ता है और सुनता है उसका संस्कार बनता है। इस प्रकार भारतेंदु हरिश्चंद्र जी पर भी ऋषि दयानंद के संस्कार पड़े ऐसा प्रतीत होता है। महर्षि दयानंद के परलोक गमन के बाद आर्य समाज के गुरुकुल तथा डीएवी स्कूल कॉलेज खोले, जिनमें आर्य समाज ने और हिंदी को मुख्य भाषा के रूप में स्थान मिला। आर्य समाज का यह कार्य भी हिंदी के प्रचार और प्रसार में सहायक रहा। इसके साथ आर्य समाज में हिंदी की अनिवार्यता के कारण हिंदी के अनेक विद्वान, वेदभाष्यकार, कवि, पत्रकार, प्रोफेसर, अध्यापक, स्वतंत्रता आंदोलन के नेता, आंदोलनकारी आदि भी उत्पन्न हुए, जिन्होंने हिंदी में साहित्य सृजन कर हिंदी के स्वरूप को निखारने और उसे घर घर पहुंचाने का प्रभावशाली योगदान किया है। आर्य समाज के लिए अपना समस्त कार्य हिंदी में करना अनिवार्य होता था। रविवारों के सत्संगों में विद्वानों के सभी उपदेश हिंदी में ही होते थे। यह बात भी महत्वपूर्ण है कि महर्षि दयानंद ने अपनी आत्मकथा हिंदी में लिखी, जिसे हिंदी की प्रथम आत्मकथा होने का गौरव प्राप्त है। ऋषि दयानंद की इस आत्मकथा का महत्व इस कारण भी है कि विश्व के इतिहास में ऋषि दयानंद से पूर्व कभी किसी ऋषि या किसी मत के संस्थापक आचार्य ने अपनी आत्मकथा नहीं लिखी। इस प्रकार से आर्य समाज व इसके हिंदी के लिए समर्पित विद्वानों की छत्रछाया में देश में हिंदी ने अपना नया प्रभावशाली उत्पन्न स्वरूप प्राप्त किया है। आर्य समाज के विद्वानों ने प्रचुर मात्रा में हिंदी में धार्मिक और सामाजिक साहित्य भी दिया है। इस दृष्टि से देश की अन्य कोई भी धार्मिक और सामाजिक राजनीतिक संस्था हिंदी के प्रचार प्रसार संवर्धन में आर्य समाज से समानता नहीं रखती। आर्य समाज का हिंदी के प्रचार और प्रसार में सर्वोपरि योगदान रहा है। आज देश में हिंदी का जितना प्रचार है उसके केंद्र में आर्य समाज ही है। यदि आर्य समाज ना होता तो हिंदी देश की राजभाषा ना होती। दुर्भाग्य यह है कि देश ने आर्य समाज की हिंदी के प्रचार प्रसार, इसे लोकप्रिय बनाने के लिए किए गए योगदान को देश ने मान्यता नहीं दी।
हिंदी को जिस आर्य समाज ने गौरवपूर्ण स्थान दिलाया है, उसका ज्ञान भी हमारे देशवासियों को न होना कष्ट देता है। आगामी हिंदी दिवस 14 अगस्त 2021 को गुजरात में जन्मे महर्षि दयानंद, जिनकी मातृभाषा गुजराती थी, उनके द्वारा स्थापित आर्य समाज के हिंदी भाषा के लिए किए गए योगदान को स्मरण कर हम को वंदन करते हैं। हम उनको वर्तमान समय में हिंदी के स्वरूप को बिगाड़ने के भी प्रयत्न हो रहे हैं। उसमें अंग्रेजी, उर्दू आदि भाषाओं के शब्दों का अनावश्यक रूप से मिलाया जा रहा है, प्रचलन किया जा रहा है। देश भर में संचालित बच्चों के पब्लिक स्कूल अंग्रेजी का खुलकर प्रचार करते हैं और हिंदी की उपेक्षा करते हैं। दो तीन वर्षों के हिंदी भाषी बच्चों के भी अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाया जाता है। माता पिता व प्रशासन मूक दर्शक बने रहते हैं। इसका परिणाम देश और समाज के लिए अशुभ होगा। संसार में संपत्ति सैकड़ों भाषाएं और बोलियां हैं। संप्रति रूप से सभी भाषाएं अपने शुद्ध स्वरूप में ही अच्छी लगती हैं। अंग्रेजी और उर्दू में भी हिंदी शब्दों को मिलाने की वकालत नहीं की जाती, परंतु हिंदी के साथ ऐसा क्यों किया जाता है? इससे हिंदी प्रेमियों को सावधान रहना चाहिए। हमें संस्कृत और हिंदी के सरल सुबोध शब्दों का ही अधिक से अधिक प्रयोग करना चाहिए, जिससे यह खिचड़ी भाषा ना बने। हमने लेख में संस्कृत भाषा में ईश्वर के प्रादुर्भाव वेदों को देश देशांतर में हिंदी भाषा में प्रचार करने में आर्य समाज के योगदान कार्यों की चर्चा की है। हम वैदिक सनातन धर्म का विशेष कर्तव्य हम वैदिक धर्मियों का है कि हम अपनी सभी संतानों को सबसे पहले संस्कृत की निकटतम हिंदी भाषा को सिखाएं, जिससे वह हिंदी के उच्च कोटि के धर्म ग्रंथों को पढ़कर लाभ उठा सके। वैदिक धर्मियों व उनके बच्चों को संस्कृत का भी यथेष्ट ज्ञान होना चाहिए। इसके लिए सबको प्रयत्न करने चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता तो भविष्य में हिंदी का स्थान विदेशी भाषाएं ले लेगी और हमारा धर्म और संस्कृति भी सुरक्षित नहीं रह पाएंगे। ओम। अन्य इस तरह के वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।